शीतला माता मंदर वाट नमबर बारा डीमर महला में रात के समय करीब बारा बजे एक कच्छे मकान की च्छात और दीवार ढह गए इसे मलवे में पूरा परिवार दब गया चीफ पुकार सुनकर आजपास के लोग वहां पहुंचे और रहत काम शुरू किया है गटना में मास च्छे वर्षे वंश और उसकी नानी वैं मौसी को गंभी रूप से चोट आई है नानी और मौसी पाली को जिला अस्पताल में भर्ती किया गया है जबकि वंश को इंदोर भेजा गया है पाली सेलर ने बताया कि रात में सभी परिजन्त हो रहे थी दिन में उनके घर कथा थी बड़ी बहन भी अपने बच्चों के साथ आई हुई थी पाली की तब्यक खराब होने पर बड़ी बहन देखने और कथा में शामल होने आई थी रात में अचानक घर रहे गया पाली का कहना है अगर वैं जाग नहीं रही होती तो शयद कोई भी जंदा नहीं बचता पा क्या नाम है गुडिया आपका मेरा नाम है पाली सेलर पाली सेलर कहां रहती हो आप सीतला माता मंदिर डीमर मोलना अचो क्या गटना होई थी आपकी रात को बरीब एक बड़ी के संथिंग नकोशन से अंदर आई और आके थोड़ी आपी मैंने लगाई थी और उसके बाद क्याते हैं जैसी मैंने आप कूली तो पूरा घर एक्दम गिरिया हम सब पर वो सब सुह रहे थे और नहीं में उनमें रभाई जाता तो समय अच्छा पापा का नाम क्या है आनंद के बड़ क्या करते हूं मजदूरी अच्छा तो कितने लोग यह कौन है आपकी यह आपकी मम्मी क्या नाम है इनका रुक्मनी जी अच्छा और कौन था घर में अच्छा आपको मम्मी को और एक छोटे बच्चा जो कितने चेस अच्छा और छे साल का वो बच्चा किसका था अच्छा एक और यह अच्छा उसका नाम क्या है इसका उसका इंदोर बेज दिया अच्छा क्या हुआ रात में कौन लोग आए कैसे आया आप लोग आप लोगा इस अच्छा मकान है आपका इसकी अच्छा निकले और मारे मुला वाले नाते तो आज हम जाने हुटे अच्छा तो अच्छा आपकी वह आगा है होंगे को जो चुना मुनाव लड़ा है लोग बाग जास परताल परताल कर देख इस वह भी आए होंगे कई लोगा इस अ हुआ हैंज हुआ हैंज है वह दो आपकी वह दोग एका निवा जाते इस अच्छा जाग परताल कर दो हमें परताल कुना मुला भी आफ़ा है छोगा वह एका लॉआ कर दो के लो खागा है परताल कर दियूए आपकी आज है